अज के class में हम लोग पढ़ने वाले metrology क्या होता है मतलब pharmaceutical calculation क्या होता है यह दोनों एक ही है अलग अलग नाम से आते हैं यह आप लोग को pharmacy के industry में जैसे हम लोग formulation करते हैं किसी भी drug का तो पहले क्या किया जाता है किसी भी चीज का measurement किया जाता है तो इसी metrology and pharmaceutical calculation के थूँ ही उनका measurement क्या जाता है तो जैसे देखते हैं metrology क्या होता है metrology is the scientific study of measurement मतलब metrology क्या बोल रहा है कि एक scientific study क्या रहता है measurement का रहता है मतलब इसमें हम लोग क्या करते हैं एक measurement का process देखते हैं कि किस तरीके से हम लोग इसमें measurement क्या जाता है तो उसी तरीके से जैसे देखते हैं तो इसमें calculation part को दो type से divide के गए एक metric system के थुरू second क्या है imperial system के थुरू अब metric system को जैसे समझें तो एक metric system क्या था है ये एक fixed unit को बताता है मतलब कि हम लोग जैसे metric system को समझें तो फिर जैसे kilogram होगे हमको पता है kilogram में कितना gram आता है है ये एक metric system में होता है मतलब इसमें हमको fix पता रहता है कि कितना हमको लेना है लेकिन imperial system जो रहता है imperial system का क्या रहता है ये एक बहुत पुराना system बोल सकते हैं इसको जो पुराने physician थे वो prescription प्रवाइड करते थे तो इसी system से प्रवाइड करते थे क्योंकि उस time जो है ऐसे kilogram का use नहीं होता था तो उस time जैसे pound हो गया grain हो गया इस type का unit उस time use किया जाता है तो ये imperial system में आ जाता है मतलब कि it is a old system of measurement बोल सकते हैं इसको ये new system है मतलब कि अपके time में क्या है कि matrix system का use किया जाता है imperial system के imperial system को छोड़के अब ज्यादत तर ये matrix system को use किया जाता है अब जैसे matrix system को हो लोग पढ़ें क्या होता है matrix system तो matrix system क्या होता है the matrix system is used in the Indian pharmaceutical for the measurement of weight and capacity जो matrix system रहता है इसका use किसलिए किया जाता है जो empiric system जो रहता है उसका तो इसमें weight and capacity जैसे बोल रहा है तो measurement of weight मतलब कि kilogram ये इसका क्या रहता है standard unit रहता है then measurement of capacity ये क्या रहता है liter रहता है ये इसका standard unit होता है जो liter जो रहता है वो capacity का जो kilogram है वो weight का तो उसी को हम लोग जैसे आगे पढ़ते हैं तो उसी में जैसे देखें तो हम लोग जैसे कि हमको क्या करना रहता है weight capacity हो गया जैसे उसका volume हो गया length हो गया है ना इस सब को क्या करना रहता है हमको अच्छे से क्या करना रहता है जानना रहता है अच्छे से समाझना रहता है वैल्यूज क्या होते हैं यह सबसे हमको पता रहना चाहिए तो इसके लिए एक क्या बोल सकते हैं एक वैल्यूज जो आते हैं इनके जो वैल्यूज आते हैं एक इसको क्या बोल सकते हैं एक फ्लो में हम लोग याद कर सकते हैं कि किस तरीके से इसके वैल्यूज होते हैं जैसे याद करने के लिए हम लोग क्या करते हैं g ग्राम को हम लोग main point ले गे चलते हैं दिन ऊपर जैसे जाते हैं kg0.hdr.dcdcmg ये आपको एक फ्रो में आदना चाहिए ताकि इससे क्या हो सके आप लोग को आसानी हो सके इसके values को पता करने में तो जैसे ही हम लोग जैसे gram को जैसे main point लेके चलें तो gram को क्या है जैसे कि यह हम weight के हिसाब से इसको क्या बोल सकते हैं पता करें कि weight के हिसाब से जैसे इसका value कैसे होता है तो एक gram बराबर एक gram होता है उपर जैसे जाएंगे तो इसका right side का जो value है 0 है वो क्या हो जाएगा बढ़ते जाएगा नीचे जाएंगे तो left side 0 बढ़ते जाएगा ठीक है point के बाद 1 0 बढ़ते जाएगा left side में तो उसी तरीके से जैसे gram के उपर तरब जाएं तो फिर क्या होता है जैसे 1 dkg बराबर 10 g and 1 hectagram बराबर 100 g and 1 kg बराबर 1000 g इसी तरीके से जैसे नीचे आएंगे तो 1 dkg बराबर 0.1 g इसको हम लोग 10 के पावर माइनस 1 बोलते हैं एक centigram is equal to क्या हो जाएगा 0.01 g मतलब इसको 10 के पावर माइनस 2 बोलते हैं एक milligram मतलब क्या होगा 0.001 g मतलब 10 के पावर माइनस 3 लेकिन microgram में थोड़ा सा change हो जाते है इसमें 10 के पावर माइनस 6 आ जाते हैं मतलब कि यहां पर जो value है वह 6 time हो जाते हैं मतलब कि 5 0 & 1 तो इसका क्या हो जाता है 10 की पावर माइनस 6 हो जाता है इसे तीरीकी से सब में जाते हैं जैसे कि length हो गया, length को हम लोग meter से denote करते हैं, तो इसमें क्या हो जाता है, कि same जैसे हम लोग इसमें गए, हैना weight के लिए कि यह वैसे ही length के लिए हो जाता है, और length के बाद जैसे volume का देखें, तो volume का भी same हो जाता है, हैना इसी तरीके से हमको क्या करना रहता है, सब को याद र ग्राम में जाना रहता है यह ज्यादा तर हमयरे फार्मसी के इतने ही यह जाता H में Levh t'neg पत्रइबğा के लिए हमेशा पता है इससे ही आगे का कैलकूलेशन जो फारगरता है वह होता है अब जैसे हम metric system में कोई सा example लेके बात करें तो हम लोग को metric system में ज़ादा तर यह याद रखने हैं कि 1 kg में कितना gram हो रहा है 1 kg में 1000 gram होता है 1 gram में 1000 mg होता है एन 1 mg में 1000 µg होता है तो यह हमको तीनों ज़ो है हमको ज़ादा तर याद ही करना पड़ेगा मतलब इसको समझ के रखने कि 1 kg में कितना 1 mg में कितना 1 mg में कितना 1 mg में यह चीज़ हमको याद रखना पड़ेगा है न तो यह ज़्यादा ज़रूरी रहता है pharmacy के calculation में यह हमको जो lab जो है रहते हैं उसमें हम लोग जैसे measurement करते हैं अब जैसे एक example देख चाहें कि किस तरी से हम लोग जो metric system है उसको use करते हैं तो हमको जैसे नॉर्मल से एक example लेते हैं कि 15,000 माइक्रोग्राम में कितना ग्राम होता है यह हमको निकालना है कि कितना माइक्रोग्राम दिया है तो उसमें कितना ग्राम उसमें लेना है हमको ठीक है तो हमको क्या पता है हमको यह पता है कि एक मिली ग्राम में कितना माइक्रोग्राम होता है क्योंकि इसमें माइक्रोग्राम में पहले दिया है तो हमको पहले इसको मिली ग्राम में निकालना पड़ेगा है तो पहले हम लोग क्या करेंगे कितना मिली ग्राम है इसको पहल करेंगे जैसे तीर्य गुणा करेंगे तो इसका आगे का वेलिय आया गे इस को क्या करेंगे दोनों को क्या करने के बाद इसका एक स कर, हमारा फ्यूजएजएल मिलिग्राम यह कुल तुह हमारा क्या जाेगत लिछिए मिली ग्राम प्रेजेंट है ठीक है तो हम लोग इसके बाद देखो हम लोग जैसे मिली ग्राम में जैसे निकाले तो मिली ग्राम को हम लोग को क्या करना पड़ेगा माइकरो ग्राम में निकालना है मिली ग्राम को क्या करना पड़ेगा एक ग्राम जो है उसमें 1000 mg रहता है तो x का वेल्यू हम लोग को पता है कि x क्या है हमारा 15 mg अब 15 mg के साथ फिर से तीर्याग गुना कराएंगे उसके बाद दूनों को क्या कर देंगे, divide कर देंगे divide करेंगे तो हमारा जो है ग्राम में वेल्यू आ जाएगा कि 15,000 microgram में हमारा कितना gram उसमें है हम लोग जैसे उसको gram में देखेंगे तो कितना gram रहेगा वो 0.015 gram ये इसका value हो जाएगा जैसे कि 15,000 microgram में इतना gram होता है ठीक है ये समझ में आगए इस तरी से हम लोग क्या करते हैं इसको calculate करते हैं तरीके से use किया जाता है जैसे हम लोग pharmacy के field में जैसे calculate करते हैं तो इसी तरीके से देखते हैं अब जैसे आगे देखते हैं तो आगे हमारा क्या आजाता है imperial system आजाता है तो imperial system का जैसे देखें तो imperial system क्या होता है पहले ये देख लेते हैं तो imperial system हम मैं पहले भी बताया था कि it is a old system of weight and measure मतलब ये एक पुराना system रहता है कि इसे के लिए weight and measure के लिए ठीक है ये पुराना system रहता है इसी को imperial system बोलते है तो इसको भी दो type से divide के गए इसके भी two parts है न first जैसे देखें everdopoise system रहता है second रहता है apothecary system रहता है एवरडopoise system को pound से pound इसका standard unit रहता है and apothecaries का जो standard unit रहता है वो grain रहता है ठीक है अब इसी का जैसे देखते हैं तो apothecaries fluid measurement का जैसे देखें तो किस तरीके से इसको calculate करते हैं इसके values कैसे रहते हैं तो यह पहले देखते हैं यह थोड़ा सा tough रहता है इसका जो calculation रहता है इसमें हम लोग को यह चीज याद रहना जरूरी है तब ही इसका जो calculation हो बनता है ठीक है जासे इसमें देखें तो 60 minims is equal to क्या होता है 1 fluid ratio हम रहता है 8 fluid ratio मतलब कि 1 fluid ounce and 16 fluid ounce मतलब 1 pint and 2 pint is equal to 1 quart and 4 quart is equal to 1 gallon and 1 gallon is equal to 3.78 liter यह इसका जो रहता है यह value होता है किसीज के apothecary system का मतलब imperial system में यही सब चीज है वो use किया जाता है calculation के base पे हमको यह याद रखना है कि जो इसके types रहता है everdo part system and apothecary system इसके हमको unit पता रहना चाहिए कि इसके standard unit क्या है दोनों का है यह जादा तर आप लोग के exam में भी पूछा जाता है कभी कभी कि इसके standard unit क्या होते है तो आप लोग को यह सब चीज याद रखना पड़ेगा कि क्या होता है बाकि जो यह calculation के जैसे parts है जैसे कि इसके units जो है इनके जो values है यह सब चीज थोड़े थोड़े याद करना ज़रूरियत है अगर calculation is based पे आते हैं अब इसके जैसे examples देखें तो example में जैसे देखते हैं तो फिर इसमें जैसे example देखते हैं कि यह हमको क्या पता है normal सा है कि एक gallon में हमको क्या पता है फिर पाईट सिवन एक लिटर होता है तो five gallon में कितना होगा five gallon is equal to x अब दोनों को तीरे गुना करादू simple सा है तो इसमें देखो क्या होजाएगा five gallon का जैसे देखें तो five gallon में x is equal to तो दोनों का जैसे गुना कराएंगे है न फाइब को जैसे दोनों के सांद गुना हो जाएगा तो इससा हमारा क्या हो जाएगा जो फाइब गलन है उसमें कितना लीटर होता है यह हमको पता चल जाएगा कि हमको क्या पता ना चाहिए कि एक गलन में कितना लीटर हो रहा है उ उसके value में मिल गया हमको answer इसी तरीके से इसमें calculation किया जाता है अगर समाजना है तब तो अगर इसमें second जैसे example देखते हैं कि किस तरीके से और भी पूछा जा सकते हैं जैसे कि 5 quarts is equal to कितना fluid ounce इसको F0 से denote करते हैं fluid ounce को तो इसमें जैसे देखें कि 5 quarts में कितना fluid ounce होता है अब इसमें कैसे इसको calculate करने है तो इसमें जैसे देखें हम लोग को क्या पता है कि 1 quarts में कितना paint होता है तो पहले हमको quarts निकलना पड़ेगा कि एक quarts में कितना होता है अधना उसके बाद ही 플루 hassle निकलेंगे थीक है तो उसमें जैसे देखते हैं कि 1 कौर्ट में 2 पिंट होता है न तो 1 पिंट में कितना फ्लूडाउंस होता है हमको फ्लूडाउंस निकालना है तो यह हमको पता है कि 1 कौर्ट में 2 पिंट होता है 1 पिंट में 16 फ्लूडाउंस होता है तो 1 कौर्ट में दोनों को देखें तो 2 प हुते हैं तो 15 1 دmerलों में कितना jest 34 हूँए हमको पता है कि 5 कुई हैं तो 32 को मिलें को क्या कर देंगे हλοगे आशे को रहें फाइब के साथ लिसी है चीनल यह हैं न इस्दीफ हिर जशे किचूब्गोट में कितना हो Aviero Deppos, जैसे system र하दry apothecary system है यह सब चीज इस तरीके से काम होता है इस तरीके से इसका यूज किया जाता है अब आगे जैसे हम लोग को पढ़ना है तो आगे जैसे पढ़ेंगे तो आगे जैसे पढ़ते हैं तो household measurement आता है household measurement का मस्टलब ये रहता है कि जैसे हम लोग घर में कैसे क्या क्या यूज करते हैं है ना घर में जैसे हम लोग यूज करते हैं जैसे इस्पून का यूज करते हैं तो इस्पून में कितना ड्रॉप जैसे उसमें है तो कितना एमेल उसमें आता है तो ये सब चीज हम लोग देखते हैं तो इसमें जैसे देखें, household maison की main case ताफ से जैसे matrix system को देखें, जैसे ml हो गया, and imperial system में जैसे minimums, slowdowns हो गया है ना, ये सब चीज जैसे देखें, तो one drop में कितना, matrix system में कितना होगा, इसका 0.06 ml होगा, and one teaspoon is equal to 4 ml, अब इसी को जैसे देखें, कि one drop यानि कि matrix system में 0.06 ml, and imperial system में one fluid drachem, one desert spoon, full मतलब की इसमें कितना होगा, matrix system में 8 ml, and two fluid on fluid drachem, ये हमारा imperial system में हो जाएगा, then one tablespoonful मतलब की 15 ml, imperial system में 4 fluid drachem, and two tablespoonful मतलब की 30 ml, ये का हो जाएगा, one fluid on, ठीक है, one wine glass full मतलब की 16 ml होगा, उसमें matrix system जैसे one wine glass जैसे लेंगे, तो उसमें कितना ml रहागा, 16 ml रहागा, उसी तरीके से matrix system काम कर रहा है, तो जैसे देखें, तो इसका जैसे imperial system में देखें, तो two fluid on, ये इसका क्या हो जाएगा, value हो जाएगा, तो वैसे ही देखें, तो आगे जैसे देखें, तो one tea cup full मतलब की एक cup के समान जो रहता है, उसमें कितना ml आता है, 120 ml इसमें आता है, ठीक है, जैसे matrix system में देखें, और उसी को imperial system में देखें, तो अब इसी का last जैसे देखें, तो one tumbler full का मतलब क्या हो जाएगा, 2.40, मतलब की 240 ml हो जाएगा, यानि की matrix system में हो जाएगा, and end fluidons मतलब की imperial system में हो जाएगा, अब इस household measurement के हिसाब से, अगर हम लोग calculation देखें, नॉर्मल सा अगर calculation देखें, तो इसमें क्या हो जाएगा, जैसे की example जैसे लगते हैं, कि in 3 tablespoon, how much ml, मतलब की 3 tablespoon में कितना ml उसमें होगा, है ना, तो इसमें जैसे देखें, तो 1 tablespoon में कितना है, 15 ml होता है, तो हमको उसी को 3 tablespoon में कितना होगा, 3 से into कर देंगे 15 को, तो हमारा 45 ml, कि इसमें होगा, 3 tablespoon में 45 ml होगा, इस तरीके से हम लोग इसको calculate करते हैं, अब इसी के जैसे हम लोग जैसे example के बेस में अच्छे से देखें कि जैसे exam में जिस टीप से question आता है तो उसके इसाब से अगर देखते हैं तो वो आगे के जैसे example रहता है उसमें जैसे देखेंगे अब जैसे यह हमारा example है कि in solution of 100 ml liquid contain alcohol 1 wine glass full chloroform 3 teaspoonful and boric acid 6 desert spoonful मतलब हमको क्या पता है कि जो 100 ml का solution है उसमें जो यह contain है ना alcohol chloroform boric acid वो इस volume में present है अब हमको क्या करना है make a solution for 100 liters 10 liters मतलब कि क्या करना है 100 ml का solution है उसमें इतना इतना चीज present है अब इस के base पे हमको क्या करने है पड़ेगा 10 liters के लिए prepare करना है solution तो हमको कैसे prepare करेंगे उसको कैसे निकालेंगे तो उसी को जैसे देखें कि take a alcohol in 100 ml मतलब 100 ml के लिए हमने alcohol लिया था 1 wine glass full तो हमको क्या पता है we know that 1 wine glass full is equal to 16 ml मतलब कि क्या है 100 ml के लिए हमने क्या लिए था 16 ml लिया था तो उसी को जैसे देखें देखो so 16 ml is equal to 100 ml मतलब कि हमने क्या किया 16 ml ला 100 ml के solution में तो अब इसको जेसे हम लोग को निकालना क्या है कि 100 liters के लिए निकालना है तो 100 liters के लिए इसको हम लोग 10 to 1000 ml मतलब हमको क्या पता है 10,000 में ml, तो उसी को देख रहे हैं कि x is equal to क्या हो जाएगा, 16 into 10,000 upon 1000, यह मतलब कि 100, 100 हमारा क्या है, यह जो हम इसमें solution जो add किये थे, 100 ml के लिए लिए थे, तो उसी को जैसे किये, कि हम लोग जैसे 100 ml का है, तो हमको जैसे तीरिया गुना कराया, तो तीरिया गुना से x is equal to हम हमारा यह value निकल गया, कि 1600, 16 into 10,000 upon 100, तो इसे हम लोग जैसे calculate करेंगे, तो x का value हमको निकल जाएगा, कि 100,000 है, इसके लिए हम लोग को कितना ml जो है, क्या लेना पड़ेगा, alcohol लेना पड़ेगा, है ना, तो यह हमारा निकल गया, x is equal to 6000 ml alcohol in 1000 ml of solution, 1000 ml solution प्रिपेर करने के लि 1000 ml हमको लेना पड़ेगा, alcohol को, ठीक है, इस तरीके से हम लोग के calculation जो है, वो use किया जाते है, इस तरीके से हम लोग को, इसको calculation किया जाता है, तो इसमें जैसे देखें, आगे का जैसे process देखें, तो take a chloroform हमारे क्या निकल गया, alcohol का निकल गया, हमको chloroform के निकलना है, अब एका chloroform in 100 ml in 3 tablespoon मतलब 3 teaspoonful मतलब इसी में जैसे देखें तो we know that हमको क्या पता है कि 1 teaspoonful is equal to 4 ml तो 4 ml हमारा क्या है 100 ml solution में है अब उसी को 10,000 ml के लिए जैसे निकालना है तो उसी को जैसे निकालेंगे तो इसको X माल लेते हैं दोनों को तीरिया गुना कराएंगे तो इसके जैसे X का value तो क्या आजाएगा 4 into 10,000 upon 100 तो इसको जैसे जैसे दोनों 0 को कार देंगे इसको 4 से into करेंगे तो इससे क्या आजाएगा X का value हमको मिल जाएगा कि हमको 1000 ml के लिए कितना chloroform हमको लेना है मतलब कि 400 ml chloroform हमको 10,000 ml के लिए चाहिए रहेगा है ना 100 ml के हिसाफ से इस solution के हमको 10 लिटर का बनाना है तो हमको 400 ml लेना पड़ेगा chloroform को 1000 ml solution के लिए मतलब भी 10 लिटर solution के लिए अब उसी को जैसे देखें बोरी केसिड हम ले रहे है तो बोरी केसिड जैसे 100 ml के लिए 6 टेबल इस्पून फूल ले रहे है 6 डेजर्ट इस्पून फूल ले रहे है तो हमको 8 ml में जैसे 8 ml हमारे किसमें प्रिजेंट है 100 ml solution में हमको क्या निकलना है 10,000 ml के लिए कितना लेंगे उसको है ना बोरी केसिड को तो एक समाल ले 10,000 ml जैसे तीरिया गुनहतर आया तो x is equal to क्या जाए गए 8 into 10,000 upon 100 100 ml का तो इसमें हमारे क्या निकल जाएगा कि कितना ब पर देखने ना आक कितने वीयम में हमको 10 Ls के लिए निकालना है 200 L में जैसे देखे हमétat स्वेक्रिया जैसे देखे या फिर इंपेरियल सिस्टम में जैसे देखिए तो यह सब चीज क्या किया जाता है यूज किया जाता है तो इसमें आप लोग जैसे डेजर्ट इस्पून जैसे देख रहे हैं मतलब कि जो हाउस होल्ड मेजर्मेंट है यह एक अच्छा एक्जामपल है आप लोग को समझने के लिए तो इस तरीके से इसको कैलकुलेशन किया अगर यह वीडियो आप लोग के लिए थोड़ा भी अगर हल्पुल रहा तो प्लीज लाइक करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर आने वाले अगर ऐसी तरह के वीडियोज आपको चाहिए तो बेल आलकों को भी टिप करिए ओके थैंक्यू सो मच